भटिंडा फॉल में हम <clears throat> कंटिन्यू कम से कम पंद्रह दिन तक बिजली का सप्लाई कर चुके थे।
पंद्रह
भटिंडा फॉल है ना, वहाँ कम से कम बीस किलोवाट तक बिजली सप्लाई हो सकता है, पूरा गांव तक रोशन हो सकता है।
इस रस्सी के माध्यम से जो कि इस ट्रैक्टर को स्टार्ट किया जा सकता है। ये देख पा रहे होंगे आप लोग, ये देखिए ये ट्रैक्टर स्टार्ट हो गया है।
यही बाड़ी जो जोताई किए हैं हम अपने ही ट्रैक्टर से किए हैं और हीरो होंडा का भी पार्ट्स है और उसमें टेम्पू का भी पार्ट्स है और बहुत सारा पार्ट्स मिला के इसमें ये आविष्कार तो हुआ है। हम लोग का दामोदर वैली कॉरपोरेशन है ना, ये बहुत बड़ा बात बोलने जा रहे हैं। डीवीसी पावर प्लांट जो है ना, डीवीसी पावर प्लांट हम सामने से जाके देखें, लेकिन जो देखें ना वो थोड़ा उसका थ्योरी थोड़ा गलत है। फिफ्टी परसेंट ही विद्युत सप्लाई हो रहा है और फिफ्टी परसेंट लॉस हो रहा है उसका। वहाँ कम से कम जानते हैं उसमें डबल विद्युत उत्पन्न किया जा सकता है। फिफ्टी परसेंट ही बना रहा है ना और फिफ्टी परसेंट उसमें ऐड हो सकता है। ये हम अपना दावा से प्रैक्टिकल करके भी दिखा सकते हैं। कोई मेरे साथ अगर चैलेंज भी करता है तो हम चैलेंज कर एक्सेप्ट करने के लिए तैयार।
भटिंडा पोल में जो अक्सर टाइगर jairammahto अक्सर अपने सभा में भाषण में कहते हैं कि एक छोटे से गांव से जो चंदनकियारी से है, सिमोलिया गांव से है, जो यही दादा है, जो यही दादा का वो कारनामा था जो कि जो भटिंडा पोल से जो पानी ऊपर से गिरता है उस पानी से बिजली उत्पादन करके वहाँ पे लगभग एक सप्ताह का वहाँ बिजली मुफ्त में जलाए थे।
जोहार।
नमस्कार। और ये आप देख पा रहे होंगे जो कि मैं इस वक्त मौजूद हूँ चंदनकियारी का सिमोलिया गांव में। और ये देख सकते हैं दादा भी मेरे साथ अभी मौजूद हैं। और ये दादा जो दादा आप देख पा रहे होंगे जो कि ये आप देख पा रहे होंगे जो कि एक मिनी ट्रैक्टर मेरे साथ अभी मौजूद है यहाँ पे। और ये जो मिनी ट्रैक्टर, ट्रैक्टर है ये दादा ने खुद अपने हाथों से बनाए हैं। और इसमें लगभग हर एक, अ, चीज़ का जो कि बहुत सारे पार्ट होते हैं उस पार्ट को इकट्ठा करके दादा ने जो कि उनको फेंक देते हैं जिनका यूज़ नहीं होता है उस चीज़ को निकाल करके दादा ने एक ट्रैक्टर का आविष्कार किया है। और ये देख सकते हैं ट्रैक्टर जो कि, जो कि हम लोग घर में जोताई का काम करते हैं उस चीज़ को भली भांति इस ट्रैक्टर के माध्यम से हम लोग कर सकते हैं। और ये देख पा रहे होंगे जो कि अभी यहाँ पे कुछ अभी, अ, हाल जोताई भी हुआ है यहाँ पे। और चलिए दादा से भी पूछते हैं कि दादा को ये ट्रैक्टर बनाने में कितना मेहनत लगा है। तो चलिए दादा से भी जानकारी लेते हैं। दादा सबसे पहले तो जोहार दादा आपको।
जोहार। आपके चैनल और आपके <clears throat> चैनल के जितने भी सब्सक्राइबर है उन सबको मेरे तरफ से हार्दिक जोहार।
दादा आइए थोड़ा इधर।
दादा ये जो आप कहाँ से इतना दिमाग आया दादा कि ये चीज़ को आप आविष्कार कर दिए? एक छोटा सा गांव से आप बिलोंग करते हैं, चंदन क्यारी गांव, सिमोरिया गांव से बिलोंग करते हैं, और कहाँ से इतना दिमाग आया दादा कि ये चीज़ बना दिए आप दादा?
देखिए दादा, ये सब <clears throat> एक ही दिन का काम नहीं है, इसमें मोटा मोटी आपका मेरा चार साल का मेहनत लगा है। और मैं छोटा से ही मतलब रिसर्च करता रहता हूँ, एक नहीं एक एक नहीं एक चलते रहता है, ऐसा मेरा रुकने का रुकते नहीं है। और ये जो चीज़ बनाए हैं ट्रैक्टर, इसमें <clears throat> बहुत सारा ऐसा पार्ट लगा है जो कि मुश्किल बुझा रहा था कि जुटा पाएंगे कि नहीं जुटा पाएंगे, लेकिन करते करते <clears throat> खोजते खोजते हमको बहुत परेशानी हुआ, लेकिन इसको हम जुगाड़ किए। और मोटा मोटी इसमें हीरो होंडा आपका हीरो होंडा का भी पार्ट्स है और उसमें टेम्पू का भी पार्ट्स है, माने बहुत सारा पार्ट्स मिला के इसमें ये आविष्कार तो हुआ है।
क्या काम दादा है इस ट्रैक्टर का, क्या काम है दादा?
इस ट्रैक्टर का जैसे मतलब कि हम लोग का बाड़ी उड़ी जो चला, बाड़ी उड़ी पहले हल से जोताई करते थे तो उसमें बहुत टाइम लगता था।
ये जो बाड़ी आप जोताई किए हैं ये खुद इसी ट्रैक्टर का है?
हाँ, ये बाड़ी जो जोताई किए हैं हम अपने ही ट्रैक्टर से किए हैं और बहुत बढ़िया से जोताई करता है इसमें। और दो बार जोतने के बाद एकदम धूरा धूरा हो जाता है माटी तो एकदम बहुत बढ़िया से जोताई होता है।
और दादा क्या कुछ खर्चा मतलब आया है इस चीज़ को बनाने में दादा?
इस चीज़ को बनाने में जैसे <clears throat> बाईस हज़ार रुपया आपका खर्चा बैठेगा इस चीज़ को बनाने में, जिसमें हाँ जिसमें कि टू एच पी का इसमें मशीन लगा हुआ है, इसी का दाम है पंद्रह हज़ार रुपया।
बाईस हजार।
उसके बाद वो जो टो टू एच पी का ये ये है पंप है, हाँ इसी में पंद्रह हज़ार इसका मतलब लगा है।
किस चीज़ का दादा? ये चीज़, ये चीज़।
और बाकी सामान जो है सो है ही है, मतलब सब मिला के बाईस हज़ार रुपया इसमें खर्चा बैठेगा।
अच्छा मान लीजिए दादा अगर कोई इस वीडियो के माध्यम से चीज़ को अगर कोई घर मंगवाना चाहता है, ऑर्डर करना चाहते हैं, तो क्या कुछ, क्या वो बन जाएगा फिर? आपके पास तो दोबारा मतलब और तो नहीं है, एक ही है
ना, मेरे पास तो अभी ट्रायल के लिए एक ही बनाए हैं, लेकिन अगर कोई ऑर्डर करना चाहेगा तो हम अपना व्हाट्सएप नंबर दे देंगे, इस नंबर पे मैसेज करेगा तो उसको अवेलेबल हो जाएगा।
और दादा और एक आप कारनामा कर चुके हैं दादा, जो कि 2016 में इन्हीं दादा ने 2016 में भटिंडा पोल में, जो अक्सर टाइगर jairammahto अक्सर अपने सभा में भाषण में कहते हैं कि एक छोटे से गांव से, जो चंदन क्यारी से है, सिमोलिया गांव से है, जो यही दादा है, जो यही दादा का वो कारनामा था जो कि जो भटिंडा पोल से जो पानी ऊपर से गिरता है उस पानी से बिजली उत्पादन करके वहाँ पे लगभग एक सप्ताह का वहाँ बिजली मुफ्त में जलाए थे दादा ने। क्या दादा ये सही है कि क्या है, कहाँ तक?
ये ये बात बिल्कुल सही है। भटिंडा फॉल में हम <clears throat> कंटिन्यू कम से कम पंद्रह दिन तक बिजली का सप्लाई कर चुके थे।
पंद्रह दिन दादा?
पंद्रह दिन तक हम उसमें तीन चार बार फेल भी हो चुके थे, थे। तो मेरा सोच था कि यहीं बिजली यहाँ जलाना है तो जलाना है। चार बार फेल होने के बाद पांचवा बार हम पूरा विद्युत उसमें तीन हज़ार तक किलोवाट तक विद्युत हम सप्लाई कर चुके थे। वो एरिया को पूरा हम रोशन कर दिए थे। लेकिन पता नहीं झारखंड में क्या सोच है किसका, समझ में नहीं आता है। कोई कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं देता है। हम सोचते हैं कि चल चलिए हमको करोड़पति नहीं बनना है, ठीक है, तो मेरा व्यू तो ज़िंदा रहता ना वहाँ, कम से कम मेरा सोच तो ज़िंदा रहता है। यही मेरा मतलब बोलने का मतलब।
हाँ दादा, ये बहुत बड़ा एक मायने रखता है जो कि आप छोटे से गांव से होके ना शहर ना ये देख सकते हैं चारों तरफ से जंगल से घेरा हुआ ये गांव आता है, सिमोलिया गांव, जो चंदनकियारी क्षेत्र में गिरता है, चंदनकियारी विधानसभा के क्षेत्र में गिरता है, ये गांव गिरता है। और इस गांव से आप एक इतना बड़ा चीज़ और जो कि भटिंडा पोल में भी आप बिजली उत्पादन कर चुके हैं, कहाँ से इतना दिमाग कहाँ से आता है दादा? क्या मतलब कुछ पढ़ाई क्या किए हैं दादा?
मेरा पढ़ाई तो ज़्यादा नहीं, मैट्रिक तक पढ़ाई किए हैं। लेकिन
मैट्रिक, ये देख सकते हैं दादा मैट्रिक पढ़ाई करके दादा ने बहुत सारे चीज़ को जो कि हुनर, ये हुनर कहा जा सकता है। और क्या दादा?
हाँ, मैट्रिक तक हम पढ़ाई किए हैं, लेकिन पढ़ाई से मतलब उतना ही नहीं है। लेकिन हम बताते हैं जो समय जो आदमी को सिखाता है ना, वो आपका किसी कॉलेज में नहीं मिलेगा, किसी जगह में नहीं मिलेगा। समय सबसे बड़ा बलवान है और वही सबसे बड़ा गुरु है, समझे। उस समय के अनुसार ही सब सीख जाते हैं।
तो क्या दादा आप वहाँ पे बिजली उत्पादन किए थे तो क्या कुछ ए, सरकार से या तो विधायक जो मंत्री हैं उन लोग से कुछ मदद नहीं मिला है कि एक छोटा सा गांव से एक लड़का इतना सारा इतना बढ़िया अच्छा काम कर रहा है, इतना जो पानी से बिजली उत्पादन कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं अभी बिजली का बहुत ही बड़ा एक समस्या आ गया है पूरा झारखंड में।
हाँ, बिजली का तो समस्या बहुत बड़ा आ गया है। उसमें वहाँ जो <clears throat> भटिंडा फॉल है ना, वहाँ कम से कम बीस किलोवाट तक बिजली सप्लाई हो सकता है, पूरा गांव तक रोशन हो सकता है। लेकिन
अगर अगर मान लीजिए आपका कुछ मदद मिल जाता है ऊपर से तो।
हाँ, एकदम मदद मिल जाता है तो पूरा गांव को रोशन कर देंगे और कंटिन्यू रोशन जित वो अपना मतलब पर्सनल विद्युत प्लांट हो जाएगा।
हाँ दादा।
जब मन चाहे चालू कर सकता है, जब मन चाहे बंद कर सकता है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है।
उसको सेफ्टी तरह से बनाया जाएगा तो पूरा गांव रोशन हो सकता है और हमेशा हमेशा के लिए रोशन हो सकता है।
कितना घरों तक मतलब बिजली मतलब पहुंचा सकते हैं आप अगर भटिंडा पोल में उस तरह से फिर अगर आप कारनामा कर मतलब करते हैं तो कितना घरों तक मतलब उजाला होगा, रोशनी आएगा?
उसमें कम से कम पचास घरों तक बिजली उजाला हो जाएगा।
पचास घरों तक।
हाँ हाँ, बीस हज़ार।
तो क्या वो जो पानी है, पानी का प्रेशर से ही वो होता है कि कहीं तालाब में भी उस तरह का कुछ?
नहीं देखिए, वो हाइड्रोलिक पावर प्लांट है, वहाँ जो बनाए थे वो हाइड्रोलिक पावर प्लांट है। जैसे कि डीवीसी पावर प्लांट है ना, वैसे ही वो हाइड्रोलिक पावर प्लांट वहाँ पर बैठाए थे।
हम्म।
उसमें तीन हज़ार वाट तक विद्युत सप्लाई ऑलरेडी हो रहा था, उसको बढ़ाया जा सकता है कि कम से कम बीस किलो वाट तक वहाँ पर बिजली उत्पन्न किया जा सकता है। लेकिन कोई प्रोसेस ही नहीं, झारखंड का आदमी का कैसा सोच है और क्या है पता नहीं चल रहा है।
ये दादा, ये ट्रैक्टर आप कितना दिन से यूज कर रहे हैं दादा?
ये ट्रैक्टर हम जैसे इसको अभी दो तीन महीना से इसी की यूज कर रहे हैं। बाड़ी उड़ी जोताई करते हैं, खेत में भी जैसे कि बिहान उहान छींटते हैं ना, तो वहाँ भी जोताई करके।
हाँ, अभी धान, हाँ धान रोपाई का भी अभी टाइम आ चुका है दादा।
हाँ हाँ, धान धान का बिहान सब इसी ट्रैक्टर से चला के उसमें छींटे हैं धान का बिहान सब।
खेत, पानी का खेत में भी ये चलेगा दादा?
हाँ, पानी का खेत में भी चलेगा, संभव है इसको चलाने में।
क्या एक लीटर तेल में लगभग कितना देर तक ये चलता है?
इसमें एक लीटर तेल में सोवा घंटा तक चलता है।
सवा घंटा तक चल जाता है।
हाँ, सोवा घंटा तक हम खुद चला के देखे हैं, एक लीटर तेल में सोवा घंटा तक चलता है। जैसे हम लोग का दामोदर वैली कॉरपोरेशन है ना, ये बहुत बड़ा बात बोलने जा रहे हैं। डीवीसी पावर प्लांट जो है ना, डीवीसी पावर प्लांट हम सामने से जाके देखें, लेकिन जो देखें ना वो थोड़ा उसका थ्योरी थोड़ा गलत है। उसमें <clears throat> fifty percent ही विद्युत सप्लाई हो रहा है और फिफ्टी परसेंट लॉस हो रहा है उसका।
कैसे दादा?
हाँ, हम देखे हैं वहाँ कम से कम जानते हैं उसमें डबल विद्युत उत्पन्न किया जा सकता है।
डबल?
हाँ, डबल मतलब फिफ्टी परसेंट ही बना रहा है ना, और फिफ्टी परसेंट उसमें ऐड हो सकता है।
तो इसमें तो और फायदा हो सकता है दादा, सरकार को फायदा हो सकता है।
हाँ, और फ़ायदा उसमें क्या फ़ायदा? हाँ, सरकार को भी फ़ायदा होगा और ये हम अपना दावा से प्रैक्टिकल करके भी दिखा सकते हैं। कोई मेरे साथ अगर चैलेंज भी करता है तो हम चैलेंज कर एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं।
अच्छा दादा, अगर चैलेंज कोई करता है तो चैलेंज भी देने के लिए
हाँ हाँ, चैलेंज एक्सेप्ट करने के लिए हम तैयार हैं।
मतलब आप चाह रहे हैं कि हमको एक बार मौका दें दादा?
हाँ हाँ, हम चाह रहे हैं कि एक बार मौका दें, वहाँ फिफ्टी परसेंट ही विद्युत उत्पन्न हो रहा है।
क्या लग रहा है मौका अगर ए, कोई अगर आपको मौका दे देते हैं तो खरा उतर पाइएगा ना?
हाँ, एकदम प्रैक्टिकल करके दिखा देंगे।
मतलब जो फिफ्टी परसेंट आपके अनुसार जो फिफ्टी परसेंट अभी बिजली उत्पादन हो रहा है वो अभी सौ परसेंट मतलब जो घाटा में चल रहा है उनको आप थोड़ा
हाँ हाँ, जैसे फिफ्टी परसेंट वो झारखंड में सप्लाई कर रहा है, मान लीजिए फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट वहाँ अगर सप्लाई हो जाएगा तो पूरा झारखंड में विद्युत मुफ्त विद्युत सप्लाई हो जाएगा।
ऐसा मेरा सोच है, अगर कोई चाहता है कि एक्सेप्ट करें, चैलेंज एक्सेप्ट करें तो आ सकता है।
अच्छा दादा, आपका घर कहाँ हुआ दादा?
सिमोलिया सिमोलिया।
इधर आइए। सिमुलिया में।
हम्म।
इन्हीं के गांव के हैं?
हाँ, इन्हीं के गांव के हैं, सिमोलिया से हैं।
दादा ने इतना जो अच्छा आविष्कार कर दिया है एक मिनी ट्रैक्टर का, क्या कहना है दादा इसके बारे में?
हम्म। इसके बारे में तो हम बहुत कुछ कहना चाहेंगे, लेकिन क्या कहें, इस इस काम में तो हम 2016 से ही शामिल हैं।
अच्छा, आप लोग दोनों साथ में हैं दादा?
हाँ, दोनों साथ ही में हम लोग जहाँ भी कुछ भी करने जाते हैं तो कुछ हम लोग अपना राय लेके ही जाते हैं।
दोनों साथ में हैं।
जैसे भटिंडा हो गया, 2016 में हम लोग बिजली का जो आविष्कार किए थे, उस समय से हम लोग जो भी काम मतलब होता है, मतलब सब चीज़ में हम लोग शामिल रहते हैं।
दादा, इस तरह का जो आप लोग कारनामा कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप लोग को सरकार से कुछ मदद मिलना चाहिए। ये क्या दादा सही बोल रहे हैं ना?
हाँ, इसमें हम लोग को कुछ मदद मिलता तो और कुछ हम लोग आगे का कर सकते थे।
क्योंकि देख सकते हैं दादा, हर चीज़ का पार्ट यहाँ पे डाला गया है और इस चीज़ को इकट्ठा करके एक मिनी ट्रैक्टर का एक आविष्कार कर दिया है।
ये सब चीज़ जो भी है हम लोग के घर में तो देखेंगे अक्सर आदमी का घर में ये होंडा मशीन होगा, लेकिन अक्सर वही यूज करते हैं जो कि आपका पानी फेंकने वाला है तो पानी ही फेंकते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं, वो इसे रखा हुआ। अगर कोई भी आदमी अगर चाहेंगे होंडा को, होंडा के समय पानी चलाने के समय पानी का यूज कर सकते हैं, हार जोतने के समय हार भी जोत सकते हैं।
दादा एक बार
एक होंडा में दो काम कर सकते हैं।
अच्छा, इसमें पानी भी,
अक्सर हाँ, पानी तो चलता ही है, ये तो सबको ही मालूम है।
हाँ दादा एक बार स्टार्ट करके दिखाइए ना थोड़ा एक बार। ये देख सकते हैं अभी, देखिए अभी आप लोग वीडियो में बने रहिए। ये देख सकते हैं दादा अभी ये ट्रैक्टर को जो है, ये ट्रैक्टर को अभी स्टार्ट करने वाले हैं और किस तरह से देखिए ये काम करते हैं ये ट्रैक्टर। कैमरामैन थोड़ा नजदीक आ जाइए वही, ठीक। ये देख सकते हैं यहाँ पे जो रस्सी है, इस रस्सी के माध्यम से जो कि इस ट्रैक्टर को स्टार्ट किया जा सकता है। ये देख पा रहे होंगे आप लोग। ये देखिए ये ट्रैक्टर स्टार्ट हो गया है। और ये देखिए हाल जुताई जो आप देख पा रहे होंगे, लाइव देख पा रहे होंगे, जो कि हाल जुताई यहाँ पे हो रहा है। क्या है, थोड़ा हमको भी देखने दीजिए, चलाने दीजिए।
ये देख सकते हैं भाई। चलिए अभी ये बंद कर दिए दादा, आप लोग देख लिए कि किस तरह से ये ट्रैक्टर काम करता है और ये बहुत ही जो गांव घर के लिए ये बहुत ही लाभदायक साबित होने वाला है ये। तो ये आप लोग देख लिए कि किस तरह से ये ट्रैक्टर काम करते हैं और हम अभी खुद चलाएंगे ट्रैक्टर को, जो कि चलाने में भी बहुत ही ये सुविधाजनक है। और इस चीज़ को यहाँ से एक रस्सी के माध्यम से स्टार्ट किया जाता है और ये है क्लच। अगर इस चीज़ को अगर पूरा बढ़िया से दबा दे तो ये बंद हो जाता है। ये धीरे स्लोली करके ही ये ट्रैक्टर को मतलब चलाया जाता है। आप लोग देख लिए, लाइव देखें आप लोग। तो चलिए दादा, जोहार, नमस्कार, दूसरा वीडियो में मिलते हैं।